हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे about price spread. Last lecture में हम लोगों ने मार्केटिंग चैनल तक देख लिया था और आज हम लोग प्राइस price spread के बारे में पढ़ेंगे। और ये मैं आपको बुक से ही पढ़ा रही हूँ, तो जिस किसी के पास भी बुक है वो बुक से रेफर कर सकता है, ठीक है। तो मैंने पूरा लास्ट क्लास में एक्सप्लेन कर दिया था price spread और मार्केटिंग चैनल्स क्या होते हैं। आज हम क्या करेंगे, हम उसको देखेंगे एक एग्जांपल लेके, और बुक में और भी कई एग्जांपल दे रखे हैं, बट आप एक एग्जांपल समझ जाएंगे तो वो सारे एग्जांपल आप खुद से भी कर पाएंगे। तो आज हम सबसे पहला मैंगो का एग्जाम्पल ले रहे हैं। तो सबसे पहले हम price spread निकालेंगे। देखिए, price spread से ही आप क्या समझ रहे हैं कि प्राइस मतलब पैसे और spread spread मतलब वो कैसे बिखरे हुए या कैसे फैले हुए हैं या क्या स्टेप्स हैं जिसमें price spread हो जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने जो मार्केटिंग चैनल सीखा था, मैंगो कहाँ से कहाँ जाता है, हम उसका एक मार्केटिंग चैनल देखेंगे। सबसे पहले प्रोड्यूसर, जो फार्मर होगा, मैंगो की खेती करता होगा, जिसके यहाँ मैंगो के ट्रीज़ होंगे, उसे हम कहेंगे प्रोड्यूसर। फिर वो क्या करेगा, प्री हार्वेस्ट कॉन्ट्रैक्टर को दे देगा, ठीक है। जो प्री हार्वेस्ट कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, जब हम उसकी हार्वेस्टिंग नहीं करते हैं, जब फार्मर कोई खेती करता है और जब उसकी फसल पकने वाली होती है, हार्वेस्टिंग का टाइम आ जाता है, तब क्या करते हैं, उससे पहले ही कॉन्ट्रैक्टर जो होते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग भी बोलते हैं, जो पहले ही आके और हमसे हमारे सामान के लिए ट्रक व्रक वो कॉन्ट्रैक्टर ही लेके आता है। फार्मर के पास इतना पैसा नहीं होता है कि वो ट्रक अफोर्ड कर पाए, तो ये सब कॉन्ट्रैक्टर अपना बीच में कमीशन तो ऑब्वियसली लेंगे, बट वो आके ले जाते हैं। Then local wholesaler, ठीक है, मैंगो इसने ले लिया, फिर यहाँ से कहाँ चला गया, लोकल होलसेलर के पास चला गया। फिर लोकल होलसेलर से डिस्टेंट होलसेलर, then retailer जो आपके आसपास दुकान होगी, और फिर अल्टीमेटली कंज्यूमर यानी हम तक वो पहुंच जाएगा, ठीक है। अब इस पूरे प्रोसीजर में कैसे कैसे पैसे का, आ, क्योंकि हम economics पढ़ रहे हैं तो हम ज़्यादा ये फोकस करेंगे कि हमारे पैसे कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो गए या कहाँ पे हमारा price spread हो गया। फर्स्टली देखिए, price received by the producer या फिर price paid by pre harvest contractor. अगर आपको ये पूछे कि प्रोड्यूसर ने कितना, क्योंकि देखिए हमारे पास ये अलग अलग चैनल है, एक यहाँ पे पैसे होंगे, यहाँ कुछ पैसा होगा, यहाँ कुछ पैसा होगा, यहाँ कुछ पैसा होगा, यहाँ कुछ पैसा होगा, बट जो टर्मिनोलॉजी समझने वाली वो ये है कि price received by the producer और price paid by the pre harvester, ये दोनों रिसीव्ड और पेड हमारा सेम होगा, ठीक है। आप ये टर्मिनोलॉजी छोटी छोटी समझ जाएंगे ना तो आपको इतना दिक्कत नहीं होगा, स्पेशली जो हिंदी मीडियम वाले हैं, ठीक है। जो रिसीव किया, जो फार्मर आप जो देंगे वही तो सामने वाला लेगा, राइट। तो अगर आपने दस रुपये दिए तो सामने वाले ने दस रुपये लिए, ठीक है। आप ये मत सोचना ये प्रोड्यूसर का है तो ये दस रुपये हो गया और ये यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर का नाम लिखा है तो हम इसका प्राइस चेंज कर देंगे, ऐसा नहीं होगा। आप आगे भी देखिए, पेड लिखा है मतलब उसने दस रुपये दिए, कॉन्ट्रैक्टर ने दस रुपये दिए और प्रोड्यूसर ने दस रुपये लिए, रिसीव्ड किए, तो वो क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है। तो आप इसकी टर्मिनोलॉजी को देखेंगे अच्छे से।
तो आप इसको और बेटरली अंडरस्टैंड कर पाएंगे, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी यहाँ पे। फिर हम देखते हैं कितना, तीन हज़ार पाँच सौ, ठीक है, three thousand five hundred forty two point zero nine rupees इसने पे किया, ठीक है। मैंने आपको, आप मान लीजिए आप कोई कॉन्ट्रैक्टर हैं और आपने किसी फार्मर से मैंगोज़ लिए, क्योंकि हम because हम मैंगो का पढ़ रहे हैं तो हमने मैंगो लिए, तो हमने कितने पैसे दिए आपने तीन हज़ार पाँच सौ, मतलब आप राउंड ऑफ करके चलिए तीन हज़ार पाँच सौ रुपये आपने उससे लिए, ठीक है। Cost incurred by the pre harvest contractor, labour charge, ठीक है। अब वो क्या, जो कॉन्ट्रैक्टर है वो अपने साथ क्या लाया है, एक ट्रक लेके आया है और ट्रक के साथ वो दो लेबर भी लेके आया है, ठीक है। अब मान लीजिए ट्रक और लेबर तो कॉन्ट्रैक्टर लाया, अब वो कॉन्ट्रैक्टर अपने जेब में तो रखेगा नहीं वो पैसे, वो क्या करेगा, लेबर को दे देगा। कितना लेबर ले गया, fifty five point eight eight rupees labour लेके चला गया, ठीक है। उसके बाद जो ट्रांसपोर्टेशन, जो ट्रक लाया था वो ट्रक वाला भी पैसे लेगा, तो उसका उसने लिया one forty two point nine four rupees, ठीक है। ये प्राइस आपको याद नहीं रखनी है, प्राइस सिर्फ देखते जाइए आप क्या मैं बोलना चाह रही हूँ यहाँ पे। फिर pre harvest sale price, local wholesaler purchase price, ठीक है। अब जो कॉन्ट्रैक्टर ने जो जिस पैसे पे सेल किया और जिसने होलसेलर ने लिया वो प्राइस इक्वल होगा, ठीक है। और वो कितना प्राइस है, चार हज़ार तीन सौ ट्वेंटी नाइन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था चैनल में प्रोड्यूसर से प्री हार्वेस्टर के पास गया, कॉन्ट्रैक्टर के पास गया, कॉन्ट्रैक्टर से अब होलसेलर के पास गया। अब होलसेलर से किसके पास जाएगा, डिस्टेंट होलसेलर के पास। इसलिए हमें मार्केटिंग चैनल यहाँ बनानी आनी ज़रूरी है। अब आपको इंपॉर्टेंस पता चल गई होगी लास्ट लेक्चर में, जिसने जिसको नहीं आती है मार्केटिंग चैनल बनानी वो लास्ट लेक्चर प्रेफर कर सकता है, मैं ऊपर आई बटन में डाल दूँगी, ठीक है, आप वहाँ से उसको रेफर कर दीजिए। अब हम नेक्स्ट हम यहाँ से देखेंगे कितना प्राइस हमारा हो गया था, four thousand three hundred twenty nine point four one rupees, ये हमने इस पॉइंट पे दिए, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ पे बना भी सकते हैं। हम्म, यहाँ पे इसने कितने पैसे पे किए, एक सेकेंड, यहाँ पे इसने किए three thousand five hundred forty two rupees, ठीक है। और पॉइंट ज़ीरो नाइन भी फॉर मोर प्रिसीजन आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन भी ले सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद इसने इसको दिए, ठीक है, ये हमने एरो यहाँ लगा दिया। अब जो हमने यहाँ पे दिए हैं वो कितने हैं, four thousand three twenty nine, ये हमने यहाँ दिए हैं, लोकल होलसेलर ने दिए हैं, ठीक है, किसको, कॉन्ट्रैक्टर को दिए हैं। क्यों दिए हैं, क्योंकि अनलोडिंग, ठीक है, अनलोडिंग करेगा जो ट्रांसपोर्टेशन में वो ट्रक से लेके आया है उसको वो अनलोड करेगा, उसका सत्ताईस रुपये लग गया। ग्रेडिंग, ठीक है, उसकी ग्रेडिंग करेगा, मतलब उसको मतलब बचाया, ग्रेडिंग मतलब मैं उससे अलग से लेक्चर बना दूंगी, बट अभी आप ये समझ सकते हैं कि उसकी जो उसको अच्छे से रखना या पैकेजिंग या वो सब जो होता है वो हम इसमें लेंगे तो वो सेवनटीन रुपीज़ आएगा। स्टोरेज चार्ज उस वो लोकल होलसेलर क्या उसको स्टोर करेगा तो वो भी रूम का पर डे का या जो भी है उसका रुपीज़ लेगा five point five eight. Spoilage losses, कुछ मैंगोज़ क्या सड़ भी जाते हैं तो उस वजह से उसको इतना लॉस भी हो गया, ठीक है। उसके बाद जो टेलीफोन का इलेक्ट्रिसिटी चार्ज एंड टैक्स मिला के उसको सोलह रुपये और लग गया। किसको लग गया, होलसेलर को लग गया। तो वो ये सब पैसा अपनी जेब से तो देने वाला नहीं है, वो क्या करेगा, वो आगे वाली पार्टी से इसका पैसा लेगा, ठीक है।
आगे कौन है? लोकल होलसेलर के बाद हमारे चेन में कौन था? डिस्टेंट होलसेलर, ठीक है। डिस्टेंट होलसेलर का प्राइस रहा फाइव थाउजेंड सेवनटीन रुपीज़, ठीक है। और इसका भी यही सब था, लोडिंग तीस रुपये और unloading twenty five rupees and cleaning and grading का इक्कीस रुपये, ठीक है। वेइंग चार्जेस एक रुपये, स्टोरेज लॉसेज यहाँ पे क्योंकि लोकल से हम डिस्टेंट होलसेलर को देंगे तो उसका भी वहाँ से वहाँ तक ले जाने के लिए जो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा है जो भी लगेगा, या वहाँ पे भी स्पॉइल हो जाएगा क्योंकि ट्रक में लोडिंग अनलोडिंग के टाइम पे थोड़ा बहुत स्पॉइल हो जाता है, ख़राब हो जाता है। मैंगोज़ आपको पता है कितनी जल्दी ख़राब हो जाते हैं, तो वो सब भी उसको हटाना पड़ेगा। तीन सौ रुपये का मान लो उसको लॉस हो गया। फिर टेलीफोन, इलेक्ट्रिसिटी चार्ज ये सब भी देना पड़ेगा, ठीक है। फ़ोन करके आप पूछोगे भाई कहाँ पहुँचा, आ रहा है नहीं आ रहा है, ये सब, ठीक है। और उसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी लगती है, फ्रिज में आप स्टोर करके रखोगे या जहाँ भी स्टोर करके रखोगे तो उसका इलेक्ट्रिसिटी भी लगेगा, तो उसका भी छोटा मोटा प्राइस पर एक दो दिन के हिसाब से हम लोग यहाँ कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। उसके बाद मटीरियल यूज्ड फॉर रिपनिंग फाइव, ठीक है। डिस्टेंट होलसेलर, ये देखिए ये जैसे यहाँ पे मैंगो का केस है इसलिए हमें ये वाला प्राइस लग रहा है, इस वैसे ही आप अलग अलग क्रॉप्स का निकालेंगे तो हो सकता है कुछ और प्राइस एड ऑन हो, इसलिए आपको मार्केटिंग चैनल्स के बारे में जानना तो ज़रूरी हो ही जाएगा कि कौन क्या फंक्शन करता है और उस फंक्शन में उनका कितना एवरेज लग सकता है, तभी हम टोटल निकाल पाएंगे। फिर हम डिस्टेंट होलसेलर के बाद हम रिटेलर हमारी मार्केटिंग चैनल में आता है, उसको eight thousand nine hundred eleven point six six rupees दिए। उसका क्या क्या कोर्स लगा, वही लोडिंग, ठीक है, अनलोड करने में transportation, storage charge, spoilage loss, taxes, rent for push cart, ठीक है, ये सब उसका लगा। इसके बाद जो लास्ट है रिटेलर से, अब जो रिटेलर से कंज्यूमर है ना, तो कंज्यूमर का कितना लगा, बारह सौ, बारह हज़ार रुपये उसको देना पड़ा। किसको? कंज्यूमर को देना पड़ा। क्यों देना पड़ा? अब आप देखेंगे, आप शुरू में कितना दिया था हमने और अब लास्ट में हम कितना ज़्यादा दे रहे हैं, आप ये खुद देख सकते हैं, ठीक है। और आप अपनी जो नोटबुक है जिसमें आप सीख रहे हैं, आप उसमें एक एक, ये तो बहुत लंबा प्रोसीजर हो गया, आप एक एक नाम लिखिएगा। सबसे पहले आप प्रोड्यूसर, फिर आप लिख सकते हैं कॉन्ट्रैक्टर, फिर आप लिख सकते हैं होलसेलर, फिर डिस्टेंट होलसेलर, फिर रिटेलर, और फिर आप लिखेंगे कंज्यूमर। एक ही पेज पे छोटा सा पॉइंट ये सब लिख के और आप सारी प्राइस उसके आगे लिख देंगे, ठीक है। आप वन बाय वन उनका प्राइस लिख देंगे और लास्ट में आप खुद देखेंगे कि कितना ज़्यादा आपको डिफरेंस दिखता है, ठीक है। अब अब हम price spread of ton of mango, एक टन के लिए हम लोग price spread निकाल रहे हैं, ठीक है। तो आप ऐसे ही हमेशा टेबुलर फॉर्म में बना सकते हैं। यहाँ पे अमाउंट लिखिए आप, ठीक है, यहाँ percentage share in consumers price, और यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, पर्टिकुलर्स, मतलब जो आपके बीच में आए हैं इवेंट्स, वो सब आप लिख सकते हैं, ठीक है। Price received by the producer, कितना प्राइस प्रोड्यूसर को रिसीव्ड हुआ था, हमने देखा था three thousand five hundred forty two. कितना हमें, हमने कंज्यूमर, अल्टीमेट कंज्यूमर ने कितना दिया, बारह हज़ार उसका रुपया दिया, ठीक है। तो आप इन दोनों को माइनस करेंगे ठीक है, वो आपको इस price spread उसका पता चल जाएगा, हम आगे वो कैलकुलेट करके बताएंगे आपको, ठीक है। बट अभी आप इतना ध्यान रखिए कि देखिए तीन हज़ार से उसका बीच में कितना ज़्यादा कॉस्ट लग चुका है, वो सब निकालना बहुत ज़रूरी भी है, ठीक है। तो अब आप नीचे देखेंगे मार्केटिंग मार्जिन्स, तो प्री हार्वेस्ट कॉन्ट्रैक्टर की कितनी मार्जिन हुई। अब ये क्या जितने भी हमारे मार्केटिंग चैनल में इन्वॉल्व थे, ठीक है, जो जैसे अभी मैंने आपको बताया, आप यहाँ छोटा सा जो टेबल बनाएंगे आप उसमें सब देखेंगे कितने लोग इन्वॉल्व थे और कितने कितने पैसों का कहाँ कहाँ खर्चा हुआ, ठीक है। तो प्री हार्वेस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स मार्जिन, इसका कितना मार्जिन बना, तो इसने क्या किया था कि तीन हज़ार तो पे किया है उसको, सीधा सीधा उसने पे कर दिया था कि भाई ये फार्मर ने जैसे उसको मैंगो दिया उसने तीन हज़ार पाँच सौ रुपये उसको पे कर दिया था, ठीक है। और वन नाइन्टी एट किस बात का, जो उसने उस पर खर्चा किया, कौन सा खर्चा, आप वापस पीछे जाके देखिए हमने कौन सा खर्चा किया था। एक तो हमने लेबर का खर्चा किया था हमारी, राइट, और एक हमने कौन सा ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा किया था, ठीक है। तो ये दोनों खर्चों का मिला के हमारा one ninety eight point eight two पैसे रुपीज़ हो गए थे, ठीक है। और इसमें से हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। किसको माइनस करेंगे, ये जो पैसे आगे वाली पार्टी ने इसको दिए हैं, ठीक है, जो पैसे इसको आगे से बरामद हुए हैं, किससे आगे कौन था, होलसेलर था, लोकल होलसेलर से उसको पैसे कितने मिले थे, four thousand three hundred twenty nine, ये इसको मिले, ये इसने खर्चा किया, इसमें से माइनस करके अब उसके पास ये उसकी जेब में गए, ठीक है, फाइव हंड्रेड एटी एट रुपीज़ उसकी जेब में चले गए एज इट इज़, वो उसके खर्चे के लिए है, ना उसको किसी को देना है ना उसको किसी से लेना है। तो यही होता है मार्केटिंग मार्जिन। ये इस बंदे का मार्जिन निकल के आ गया, जो कॉन्ट्रैक्टर था ये बीच में उसने रख लिया, उसकी कमाई आ चुकी है, ठीक है। वैसे ही आप लोकल होलसेलर का निकाल सकते हैं, वैसे ही आप डिस्टेंट होलसेलर का निकाल सकते हैं, मतलब जितना उन्होंने आगे वाली पार्टी को दिया और जितना उनका खर्चा एक्चुअल में दूसरी चीज़ों पे लग गया, ठीक है, वेदर वो इलेक्ट्रिसिटी हो, चाहे हमने जो भी ऊपर निकाला था, चाहे वो क्या बोलते हैं लोडिंग अनलोडिंग ट्रांसपोर्टेशन, किसी भी का भी एक्स वाई जेड, वो किसी चीज़ का भी खर्चा लग सकता है। और ये पैसा उसने उसको आगे से मिला, ठीक है, जितना मिला जितना खर्चा उसको माइनस करेंगे आप तो वो ही उसका मार्जिन कहलाएगा, ठीक है। तो ये आप ऐसा किसी भी का निकाल सकते हैं, आसपास की किसी भी एक्टिविटीज़ का भी आप निकाल सकते हैं कि आपने उसमें कितना मेहनत किया है, उसका पैसा आपको मिल गया, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट देखिए इनका इतना ही आ रहा है। डिस्टेंट होलसेलर का ज़्यादा मार्जिन है और रिटेलर का भी अच्छा खासा मार्जिन इसमें आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, उसमें मार्जिन निकाल सकते हैं। इसके अलावा जो एक और टर्म रहता है वो है हमारा प्रोड्यूसर शेयर, जो अभी हमने यहाँ पे निकाला ये कितना शेयर है, ठीक है। तो ये हम कैसे निकालते हैं, तो ये देखिए इसमें कितना price received by the producer three thousand five hundred forty two, ठीक है। ये निकालना है, ये निकाला हुआ इस टेबल में है बिकॉज ये बुक का है, बट ये हमें निकालना रहता है जनरली। तो आप कैसे निकालेंगे, आप क्या करेंगे, price received by the producer divided by price received by the producer divided by price paid by the consumer, ठीक है। अब इंटू ऑब्वियसली हंड्रेड करेंगे हम, परसेंट निकालना है तो हमें। तो price received by the producer कितना रिसीव, प्रोड्यूसर को कितना मिला, three thousand five hundred forty two point zero nine. और हमने पे कितना किया, ये कितना था, कंज्यूमर ने कितना पे किया, तो उसने बारह हज़ार पे किया, ठीक है। तो हम लिखेंगे बारह हज़ार, ठीक है। अब आप इसको करेंगे तो आपको मिलेगा इंटू इंटू हंड्रेड भी कर देना है हमको इसको, तो हमको मिल जाएगा twenty nine point five two percent, ठीक है। और ये देखिए, ये यहाँ पे ये लिखा हुआ है, है ना। ऐसे करके आप सभी का निकाल सकते हैं, ठीक है। आप इसका भी निकाल सकते हैं, इसको इससे डिवाइड कर देंगे, इसका भी निकाल सकते हैं, इससे इस, इससे इसको ही डिवाइड करेंगे, ठीक है। मतलब जितना भी आपको प्राइस रिसीव हुआ है आगे से, उसको आप डिवाइड करेंगे किससे, तो आपको मिल जाएगा कि कितना आपका percent share in consumer price, उसका कितना शेयर है उसमें, ठीक है। तो आप ऐसे करके किसी भी कमोडिटी का निकाल सकते हैं ईजिली, और भी बुक में दे रखा है, आप उससे ट्राई करके देखिए, वरना ये एक, एक एग्जांपल मोर देन इनफ है। इसमें सब कुछ हम लोगों ने कवर कर लिया है। इसमें हमने मार्जिन निकालना सीखा है, इसमें हमने price spread निकालना सीखा है, और हमने इसमें क्या सीखा है, percent share in consumer price, ये कैसे निकालते हैं, हम ये खुद अब तीनों चीज़ें निकाल सकते हैं। इसके अलावा भी आपको कोई भी डाउट होगा तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा, और अगर नहीं समझ में आया तो भी बताइएगा, मैं आपको और बेटर तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी। बट मुझे नहीं लगता इतना हार्ड एंड फास्ट रूल कुछ था इसमें, हम लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे, आप बार बार रिपीट मोड पे देखेंगे वीडियो को तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे। Thank you so much.